हेलो माई दिया स्ट्रेंट्स वेल्कम बैक इन अजीब सिंगर कैट में तो चलिए हम बात करेंगे exercise 2.6 और इसके solutions को चेक करते हैं exercise 2.6 को आप कैसे solve करोगे question number first कहता है state whether the following are true or false statement मतलब आपको देखके बताना है कि यह true statement है यह false statement है the hcf of two prime numbers is अब hcf of two prime numbers जो है उनका hcf आपको आएगा क्या तो चेक करते हैं दो prime number को जैसे माल ले जए 3,5 ले ले लेते हैं ठीक है चेक करके देखते हैं answer क्या आएगा वो तो अभी बता जोता हूं और माल ले जए मैंने 7 और 9 ले लिया तो इनका अगर हम product अगर लिखें अगर आप इसका hcf निगालना चाहते हैं तो division method से चलते हैं हम इसको करते हैं हमारे पास तो hcf क्या मिला यहां पर 1 मिला इसके बाद 7 और 9 को भी देख लेते हैं 7 और 9 से अगर डिवाइट करेंगे तो 7 और 7 क्या आएगा 2 2 से 7 को डिवाइट करते हैं 2 3 जा 6 क्या आएगा remainder 1 1 से 2 को डिवाइट करेंगे 2 कट गया तो फिर से hcf क्या आया आपका 1 आया तो इसका मतलब हो गया कि this statement is true statement तो यह आपका क्या है this statement is the true statement the hcf of 2 co-prime number is 1 अभी हम पिछले वीडियो में भी हमने यही चीज़ डिसकस किया था कि 2 co-prime numbers का hcf हमेशा 1 होता और lcm of 2 co-prime numbers क्या होंगे product of the numbers होंगे ठीक है the lcm of 2 prime number is 1 no lcm of 2 prime numbers जो है उसका product of numbers होते है ठीक है मालो 3 और 5 का अगर lcm निकालना परेगा तो आप इसको क्या करोगे इसका product निकालोगे 3 multiply 5 जो है यह इसका lcm बनेगा 3 into 5 क्योंकि दोनों ही prime numbers है तो कोई factorization करने जोती है सिधा आपको multiply कर देना है ठीक है the hcf of 2 or more numbers is a factor of their lcm देखे है hcf of 2 or more number is a factor of their lcm ये भी सही बात है कैसे सही बात है तो ध्यान रखिए कि अगर माल लिजे मैंने कहा 4 or 8 4 or 8 थे ठीक है तो 4 and 8 का hcf निकालते है इसका हम hcf निकालते है तो इसका जब आप hcf निकालोगे तो इसका hcf 2 निकल की आएगा कैसे निकल की आएगा 4 से 8 को divide किये 4 to자ah 8 हमारा cut गया sorry 4 2 जा 8 है तो 2 क्यों 4 आएगा sorry तो इसका HCF क्या आया highest common factors तो यह हमारा क्या आएगा यहाँ पर 4 आएगा तो यह 4 आएगा लेगे इसका अगर हम LCM निकाले तो LCM क्या निकल क्या आएगा इसका LCM निकल के आएगा 8 LCM क्या निकल क्या आएगा 8 अब देखिए 4 जो है वो 8 का factor है या नहीं है तो आपका answer क्या होगा है तो यहाँ पर क्या लिखेंगे हम true लिखेंगे क्या लिखेंगे हम यहाँ पर तो यहाँ पर हम true लिखेंगे getting my point तो हमने क्या देख रहा कि यह हमारा statement true है next statement है कि the HCF of any two number is greater than either or both of the numbers the HCF of any two number is greater than देखें HCF greater than नहीं हो सकता है वो हमेसा LCM होता है जैसे 4 और 8 का भी हमने HCF क्या देखा था 4 ही तो देखा था लेकिन LCM क्या देखा था 8 देखा था तो वो smallest value कौन आया HCF ही तो आया है तो यह हमारा क्या है greater than नहीं होगा तो this statement is the false statement तो now it is clear to you all कि how you are going to solve this question question number 1 को कैसे solve करेंगे समझ में आगिया होगा आप लोगों को आदेखें नहीं समझ में आया है तो आप chat message कर दीजिएगा मुझे मैं बता दूँगा अब question number 2 को देखते है question number 2 कहता है क्या कह रहा है वही है question number 2 देखा जाई यहाँ पर question number 2 question number 2 कह रहा है कि the HCF and LCM of two numbers are 10 and 140 if one of the number is 70 find the number एक formula हमने पढ़ा था उस formula में कहा गया था कि HCF multiply LCM is equal to number 1 multiply number 2 यह formula था अब इस formula को अगर हम derive करेंगे तो माल लिजिए आपको number 2 अगर पता करना है number 1 दिया गया है तो वो जो 2 number है वो निकलेगा HCF multiply LCM divided by number 1 से मतलब जो भी number निकालना हो number 2 निकालना है तो number 1 से डिवाइड किजिए और number 1 निकालना है तो number 2 से डिवाइड किजिए मैं अब LCM into LCM product of HCF and LCM divided by one number यह formula है और अगर आप question number 2 में देखिए तो यहाँ पर क्या गिया हुआ है given क्या है यहाँ पर given है HCF और HCF कितना दिया हुआ है 10 यहाँ पर given है LCM, LCM क्या दिया हुआ है 140 और यहाँ पर given है number 1 तो number 1 क्या दिया हुआ है 70 और अब आपको क्या करना है आपको निकालना है number 2 आपके पास number 2 जो है वो आपको पता नहीं है तो number 2 को निकालने के लिए अब हम क्या करेंगे हम formula लिखेंगे तो formula क्या होता है हमारा number 2 का formula क्या है hcf multiply lcm divided by number 1 तो जो value है उसको उस formula में put करते हैं hcf क्या आजाएगा 10 आजाएगा lcm क्या आजाएगा 140 आजाएगा और divided by क्या आएगा 70 अब 70 के table में अगर ध्यान से देखिए यहाँ पर 10 से हम divide करेंगे 10 1 जा 10 10 7 जा 70 और 7 के table से 7 1 जा 1 7 2 जा तो यह क्या आगया हमारा 20 आजाएगा यहां पर ठीक है तो finally जो lcm निकल के आया है वो क्या निकल के आया 20 तो जो another number है वो क्या हमारा 20 है second number क्या हमारा मैं फिर से बता दे रहा हूँ final answer क्या हमारा 20 तो this is the answer of number 2 now move on the next question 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 number 3 को देखते है मैं screen को clear कर लेता हूँ आप चाहो तो screenshot ले लेना question number 3 क्या कह रहा है कि the product of two numbers is this यानि कि product of two numbers दिया हुआ है product of two numbers दिया हुआ है given है यह product of two numbers ठीक है हमें product of two numbers निकालना ही होते है तो यह already इसने दे रखा है तो okay good very good उसके बाद कहता है कि the HCF of this number is 9 अब HCF भी आपको पता है 9 तो आपको क्या करना है LCM निकालना है तो formula क्या होता है LCM इसकल्चू हो जाएगा product of two numbers product of two numbers ठीक है two numbers okay यह two जड़ा सा मैं साफ सुत्रा लिख दूँ थोरी handwriting जल्दी बाजी में कराब हो जाती है product of two numbers divided by HCF तो product of two numbers क्या हमारा 1215 1215 undivided by क्या हो जाएगा 9 हो जाएगा तब 9 से इसको divide करके देख लेते हैं एक दो एक पाच को तो 9 एकम 9 यहां पर क्या बचा 3 31 हो जाएगा 930 27 होता है तो यहां पर क्या बचा 445 950 45 बजाएगा ठीक है तो क्या है हमारे पास हमारे पास answer आ गया 135 तो LCM क्या निकला इसका फाइनली आपसे answer पूछा जाएगा तो आप answer क्या बता होगे तो आप answer हो जाएगा आपका 135 तो this is the answer for this question ठीक है तो इस questions का answer आपको यह निकला कि LCM is equal to 135 ठीक है screenshot ले लिजिए या video को पाउच करके note कर लिजिए next question को देखते है question number 4 question number 4 क्या क्या कहता है product of two number is given is 2662 if the LCM of this number is this find the ACF question number 4 को देखिए फिर से हमारे पास क्या है product of two numbers given क्या है given है product of two numbers ठीक है तो product of two numbers given है two numbers कितना दिया हुआ है 2662 okay और उसके बाद आपको क्या दिया हुआ है LCM दिया हुआ है 242 अब आपको क्या करना है HCF calculate करना है LCF निकालना है तो formula क्या बनेगा? HCF equal to हमारा formula क्या होगा? product of two numbers product of two numbers ठीक है और इस two numbers को divide किसे करना है? divide करना है LCM से तो हमारा product of two numbers क्या है 2662 और इसको हमें divide करना है 242 से, तो चले divide करके देखते हैं, 2662 को 242 से divide करते हैं, 242 से divide करेंगे, तो one times में आपको divide करना होगा, 6 में से 2 को minus करोगे, 4 आएगा, 6 में से 4 को minus करोगे, 2 आएगा, 2-2 cancel हो जाएगा, फिर से क्या आगया, 242 आगया, 241 जाही ह हो गया, HCF क्या हो गया हमारा HCF हो गया 11, तो this is the answer of this question, ठीक है, तो चले question number 4 भी हो गया, अब question number 5 को देखते है, question number 5 में क्या है, हमारे पास एक table दिया होगा है, और इस table को हमें solve करना है, कहता है fill in the blanks in the table, first number dash, second number 10, HCF 2, LCM 3, 30, product of two numbers हमें बताना है, देखो हमारे पास second number है, सबसे पहले हमें first number पता करने होगे, first number पता करने के लिए question number 5 का first, मैं direct formula पर लिखता हूँ, हमें क्या निकालना है, first number, तो first number निकालने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको लिखना होगा, HCF multiply LCM divided by second number, second number को मैं short में लिख देता हूँ, तो यह आपका हो जाएगा, 30 multiply 2, sorry HCF था पहले, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, 2 multiply 30 लिखेंगे, ठीक है, 2 multiply 30, और second number हमारा 10, 10, 3 is a 30, और 3, 2 is a 6, तो यहाँ पर क्या आजाएगा, अब product of two numbers क्या निकल के आएगा, product of two numbers, तो product of two numbers अगर हम निकालेंगे, तो वो हमारा हो जाएगा, 6 multiply 10, and this is the 60, this is the 60, और यह आ direct LCM और HCF को multiply करके भी निकाल सकते हैं, क्योंकि product of two numbers is equal to product of LCF and LCM होता है, अब इसी basis पे यहाँ देखते हैं, हमारे पास product of two numbers दिया हुआ है, हमारे पास product of two numbers दिया हुआ है, हमारे पास LCM दिया हुआ है, तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले HCF निकाल लेते हैं, ठीक है, और HCF निकालने के लिए, या आप second number भी निकाल सकते हैं, first number अगर पता है, product of two numbers दिया हुआ, एक number पता है, तो क्या करोगे, उससे divide कर दोगे, तो आपको first number भी मिल जाएगा, तो चलो देखते हैं, तो product of two numbers, तो LCM से इसको divide कर देंगे, LCM से divide करेंगे, तो 360 को अगर आप 60 से divide करो तो HCF के लिए मैंने क्या किया, 360 divide 60 कर दिया, तो ये हमारा 6 आगिया, अब second number के लिए मैं क्या करूँगा यहाँ पे, मिरे पास दो option है, अब second number के लिए या तो हम, हम क्या करेंगे, product of two numbers जो होता है, वो product of HCF भी होता है, हम इसको 12 से, first number से divide कर देंगे, तो 12 यह क्या होता है 36, तो यह हो जाएगा 30, तो यहाँ पे answer क्या आएगा, 30 आजाएगा, question number 3 को देखिए, question number 3 में हमारे पास first number दिया है, second number दिया है, तो product of two numbers निकालना है, तो product of two numbers के लिए क्या करेंगे, 80 को 25 से multiply कर देंगे, तो 25 को 8 से multiply कर दो, यह 200 होता है, तो 2000 हो जाएगा यह, क्या हो जा 80 multiply 25 is equal to 2000, is equal to 2000 हो गया, ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना था, अब आपको HCF और LCM निकालना है, ठीक है, आपके पास product of two numbers पता है, जो product of two numbers होता है, actually वो multiplication of HCF और HCF भी होता है, होता है, तो चाहो तो आप HCF-LCM direct calculate कर लो, या इस formula के basis पे भी हम calculate कर सकते हैं, तो HCF निका निकालने से हमें HCF से divide करना परेगा, तो हमारे पास कोई option नहीं है, तो मैं क्या करता हूँ, पहले HCF calculate कर लेता हूँ, इसका, ठीक है, तो HCF निकालना हो, तो अब हम क्या करेंगे, 25 से 80 को divide करेंगे, 25 से 80 को divide करते हैं, तो 25, 3 जा 75 आ जाएगा, और यहाँ पे 5, और 5 से 25 को divide करोगे, तो 5, 5, 25 आ जाएगा, तो क्या मिला, HCF हमारा 5 मिल गया, HCF आपको पता से लगया, तो LCM आप इसली निकाल सकते हो, LCM के लिए क्या करोगे, LCM के लिए आप 25, multiply 80 कर दो, और divided 5 कर दो, 5, 5, 0, 5, 8, 40, तो कितना हो जाएगा, यह चार सो हो जाएगा, तो यह कितना हो Second last question है, question number 4 को देखते हैं, मैं direct clear भी लिख सकता था, लेकि उससे box table के अंदर जो number लिखे हैं, वो भी delete हो जाएगा, इसलिए मैं उसको नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है, तो अब हमारा क्या रहेगा, next question solve करना है हमें, तो next questions के लिए question number 4 को देखते हैं, question number 4 क्या कह रहा है, कि यहाँ पर first number नहीं पता है, second number पता है हमें, और हमें product of two numbers भी पता है, तो first number पता करने के लिए हम क्या करेंगे, first number को पता करने के लिए हम product of two numbers को 90 को 15 से divide कर देंगा, तो 15 6 क्या आएगा, 90 आएगा, तो यह आपका 6 हो क्या है, अब आपको HCF और LCM निकालना है, दो number आपको पता चल गया, product भी पता चल दिया, अब यही जो answer 90 होगा, वही इसका product हैगा, है ना, तो अब आपको क्या करना है, आपको HCF निकालना है, माल दीजिए, तो division method से हम HCF निकाल देते हैं, तो 6 से हम 15 को divide करेंगे, 6 2 जा 12 होगा, यह को prime number है हमारा, और नहीं, sorry, आप यहाँ प two numbers को HCF से divide कर देंगे, यहाँ पे HCF देख लिए, जो तीना है था, तो 3 से divide करेंगे, तो क्या आजाएगा, हमारा 30 आजाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे 30 हो जाएगा, ठीक है, last questions को देखते हैं, question number 5 को देखते हैं, यहाँ पे 48 दिया हुआ है, 72 दिया ह तो चलो करके देखते हैं, direct करके देखते हैं, 48 से, तो 48 के table में हमें 0 कब मिलेगा, एक पर गौर से देखो, unit positions पे क्या है, 8 है, unit position पे क्या है, 8 है, ठीक है, तो 0 कब आता है, 8 के table में, 5 के chance में, या तो 10 के chance में, या 5 के chance में, तो 5 के chance में अगर देखें, तो 10 करते हैं, तो 400 180 होता है, तो इसको हम divide करके देखेंगे, चलो हम इसको divide करते हैं, 720 divided by 48 करते हैं, तो one time से मैंने 48 लिख दिया, तो यहां 12 में से 8 जाएगा, तो 4 बचेगा, 4 बचा, और यहां पर क्या बचा, 6 में से 4 गया, 2 बचा, तो यह 240 हो गया, अब इसको 48 को 5 से multiply करो, तो यह divide हो इन सब को मैं clean कर देता हूँ, ठीक है, तो second number हमारा यहां पर क्या बना, second number हमारा बना है 15, ठीक है, अब आपको क्या करना है, second number आपने calculate कर लिया, अब आपको क्या करना हो, FCF या LC, लिख निकालना है, तो first number आपको पता है, second number आपको पता है, तो सबसे पहले मैं HCF calculate करना चाहता हूं, ठीक है, क्या calculate करना चाहता हूं, मैं HCF calculate करना यहाँ पे चाहता हूं, तो चलिए HCF calculate करते हैं इस questions में, तो HCF के लिए आप क्या करोगे, 48 को 15 से divide करते हैं, और देखते हैं कि यह division method से ही मैं solve कर लेता हूं, जल्दी से solve हो जाएगा, ठ ठीक है, तो HCF के लिए हमने क्या किया, हमने 15 से 48 को divide किया, तो 15 3 जा 45 होता है, और हमें यहाँ पे remainder 3 मिला, और 3 से मैंने 15 को divide कर दिया, 3 5 जा 15 होता है, तो आपका HCF आपको पता चल गया, HCF आपको क्या मिला, HCF आपको मिला, HCF is equal to 3 आ गया, ठीक है, तो HCF आपका 3 पता चल करना है, तो LCM के लिए क्या करेंगे, हम 720 को 3 से divide कर देंगे, अब 3 के table में, अगर 720 देखिएगा, तो 24 तैमस में आगा, तो क्या जाएगा, 240 तो 240 यहाँ पे क्या हो गया, HCF हो गया, ठीक है, तो इस तरीके से हमने exercise 2.6 को भी solve कर लिया, तो अगले वीडियो में मिलेंगे, और हम आगे के exercise को देखते हैं, तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, इस बीच अगर वीडियो पसंद आया है, तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कर लिए, और मूल मंत्र बूलिए गामत, आप भी पढ़िये और दूसरों को भी पढ़ाईए, कैसे बढ़ाएंगे, वीडियो को शेयर करके, तैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो